उत्तर प्रदेश की महुविधान सभा से भीम राजबरी ने टिकिट मिलने के बाद बहुजन समाज पार्टी के राष्टिय प्रवक्ता सुधिंद्र भधोरिया युन्होंने क्या कहा आईए जानते हैं एक चीज़ जान लीजिए उत्तर प्रदेश की जनता कानून विवस्था के मामले में तरस्थ है और साथी साथ किसानों के सवाल पर बेरोजगारी के सवाल पर तबाह है उत्तर प्रदेश एक विकल्प तलाश रहा है दो हजार साथ के अंदर बहन मायोती जी जब मुक्ष मंत्री बनी हमारा नारा था चड़ गुन्नों की चाती पर मोहर लगेगी हाथी पर इसी प्रकार इस बार भी 2022 के चुनाव में जन्ता सर्व समाज के हित में और कानून विवस्था जो धुस्थ पड़ी है किसान निराश है नौजवान परेशान है दरदर भटक रहा है इस तर्थ पर उत्तर प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ेगी और हम लोगों ने भी मराजवर की जो हमारे प्रदेश के अध्याक्ष है इमानदार है कार करता है और बहुत दिनों से पार्टी के अंदर लगे हुए हैं उनको चुनाव में उतारा और अवर्शी उनकी भी जीत होगी और प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनेगी बहुजन विचारधारा को घरघर तक पहुचाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दवाना ना भूले